जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। न्यूज क्लिक पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं अभिसार शर्मा। क्या कोई शख्स एक ही पंक्ति में भारत माता की जय और किसी को मां की गाली दे सकता है? दोस्तों, जो वीडियो मैं आपको दिखाने वाला हूं मैं उसे दो हिस्सों में बांटूंगा। दरअसल आज का शो बिहार के अंदर कन्हैया पर हुए हमले को लेकर है, मगर यह वीडियो बहुत कुछ कहता है दोस्तों। सबसे पहले आप देखिएगा किस तरह से हमलावर लगातार कन्हैया को मां की गाली दे रहे हैं। यह करीब ढाई मिनट का वीडियो है, मैं इसे दो हिस्से में आपको बताने वाला हूं और इसका मकसद क्या है वो मैं आपको कुछ देर बाद बताऊंगा। सबसे पहले आप वो हिस्सा देखिए जहां खुलेआम कन्हैया को मां की गालियां दी जा रही हैं।
इस मादर करो कन्हैया कुमार, कन्हैया कुमार मारो, खींचो मार, मार का बच्चा मारो मार।
तो देखा आपने, ये हैं संस्कारी कार्यकर्ता, ये वो लोग हैं जो कि नागरिकता बिल का समर्थन करते हैं और इस तरह से अपने संस्कारों का परिचय दे रहे हैं। मगर बात यहां नहीं रुकती है। मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में आपसे क्या कहा था कि क्या कोई शख्स एक ही पंक्ति में भारत माता की जय और मां की गाली बक सकता है? क्योंकि अगर आप भारत को अपनी माता मानते हैं तो क्या आप उसी सांस में किसी को मां की गाली बकेंगे? अब इस वीडियो का यह हिस्सा देखिए और साथ-साथ यह भी देखिए किस तरह से गुस्से में भीड़ बढ़ती है, पुलिस पूरी तरह से बेबस दिखाई दे रही है और एक खौफ का मंजर है। कल्पना कीजिए अगर इन्होंने उस गाड़ी के अंदर से कन्हैया को निकाल दिया होता तो क्या हश्र होता। आप देखिए किस तरह से एक ही सांस में ये लोग मां की गाली भी बक रहे हैं और भारत माता की जय भी बोल रहे हैं।
जय NRC जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, भारत माता के जय, भारत माता के जय। कन्हैया कुमार चोर है, चोर है कन्हैया कुमार मा कन्हैया कुमार मा।
दोस्तों, आपको याद होगा कि भारतीय जनता पार्टी नेता अक्सर shaheen bagh के बारे में कहते हैं कि जो लोग हाथ में तिरंगा फहरा रहे हैं या भारत माता की जय बोल रहे हैं वो अचानक देशभक्त नहीं हो जाते। मगर मैं आपको बताऊं, ये जो लोग एक ही पंक्ति में एक ही सांस में भारत माता की जय और मां की गाली बक रहे हैं ना, ये BJP और उनकी प्रोपेगेंडा मशीनरी के लिए देशभक्त जरूर हैं, बेशक ये किसी की मां को अपमानित कर रहे हैं।
मेरी और आपकी शत्रुता हो सकती है, आप और मैं वैचारिक तौर पर एक दूसरे से मेल ना खाते हों, मगर अगर हमने एक चीज सीखी है वो ये कि हम अपने परिवारों को बीच में ना लाएं और हम एक दूसरे के परिवारों को गाली ना दें। और यहां पर भद्दी गालियां किसी की मां को लेकर, और न सिर्फ कन्हैया की मां को बल्कि तुम देश की भी तौहीन कर रहे हो। और ये लोग भारतीय जनता पार्टी और उनकी प्रोपेगेंडा मशीनरी के लिए देशभक्त हैं। मैंने आपको यह भी बताया किस तरह से इस वीडियो में पुलिस पूरी तरह से बेबस दिखाई दे रही है। पुलिस चाहे कर्नाटक की हो, चाहे उत्तर प्रदेश की हो, चाहे दिल्ली की हो या बिहार की, इन्होंने हर जगह शर्मसार करने का काम किया है दोस्तों अपनी हरकतों से। मैं सबसे पहले आपको एक मिसाल देना चाहूंगा बीदर का, कर्नाटक के बीदर का। यहां जो हुआ दोस्तों वो इंसानियत के खिलाफ एक गुनाह है। बीदर के एक स्कूल में नागरिकता बिल के खिलाफ छात्रों से कुछ नारे लगवाए गए। मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि इनमें से कुछ नारे निहायत ही अभद्र थे, जिसमें प्रधानमंत्री की बेइज्जती की गई थी। मैंने अपने पहले भी वीडियोस में कहा है कि आपकी सियासत जो भी है अपने बच्चों को उसमें शामिल मत कीजिए। मैं जो आपसे यहां पर कहना चाह रहा हूं, जानते हैं क्या हुआ? आपको याद होगा वो बहुत ही चिर परिचित तस्वीर जिसमें पुलिस बच्चों को सामने बिठाकर उनसे पूछताछ कर रही थी। मगर अब जो हुआ है ना, वो सिहरन पैदा करती है। एक विधवा, एक विधवा को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। और क्या आप जानते हैं उस विधवा की एक बच्ची है और वो घर में है अकेली। आज मैं आपसे पूछना चाहता हूं दोस्तों, उस बच्ची को तो जाहिर सी बात है आप देशद्रोह के मामले में गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं, कम से कम आज नहीं कर सकते हैं, हो सकता है आज से एक दो साल बाद आप वो भी करना शुरू कर देंगे। वो बच्ची घर में अकेली है और उसकी मां को देशद्रोह के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है। देखिए, अगर प्रधानमंत्री के खिलाफ अभद्रता भरे नारे लगाए गए हैं तो यकीनन आप उनके खिलाफ डेफेमेशन केस कीजिए। यह अभद्रता का मामला हो सकता है, मगर ट्रीजन, देशद्रोह, क्या कर्नाटक पुलिस अपने गिरेबान में झांक कर देखेगी कि तुमने इस कदर एक बच्ची को अपनी मां से दूर कर दिया, वो बच्ची जिसे जरूरत है अपनी मां की, और मुकदमा तुमने, मामला जो है तुमने देशद्रोह का लगा दिया। बात यहां नहीं रुकती दोस्तों। पुलिस किस कदर बेशर्मी से काम कर रही है कि अब तो इलेक्शन कमीशन जो पूरी तरह से इस सरकार का पिछलग्गू है, सरकार के सामने उसने घुटने टेक दिए हैं, उस तक को होश आ गया है। क्या आप जानते हैं कि राजेश देव जो कि डीसीपी क्राइम हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई के आदेश दिए हैं इलेक्शन कमीशन ने। मैं आपके सामने इंडियन एक्सप्रेस की खबर पढ़ के सुनाना चाहता हूं। The Election Commission on Wednesday barred Deputy Commissioner of Police Crime Branch Rajesh Deo from poll duty a day after he gave a statement to the media saying that the Shaheen Bagh shooter had joined the Aam Aadmi Party last year. The poll panel said Deo's statement was totally uncalled for and could adversely impact elections. यानी कि राजेश देव खुलेआम भारतीय जनता पार्टी की बैटिंग कर रहा है। क्या कर रहा है? इसने एक बयान दे दिया मीडिया को कि जिस शख्स, इस शख्स ने, कपिल गुज्जर ने गोली चलाई थी shaheen bagh में, इसके आम आदमी पार्टी के साथ ताल्लुकात हैं। जबकि अब मैं आपको जो बयान सुनाने वाला हूं उसमें साफ तौर पर कपिल गुज्जर के पिता जो हैं गजे सिंह, वो कह रहे हैं कि उनका बेटा दरअसल प्रधानमंत्री Narendra Modi और Amit Shah का सेवक था, उनका कोई ताल्लुक आम आदमी पार्टी से नहीं था। क्या राजेश देव ने इस पहलू को मीडिया के सामने रखा? मीडिया के सामने इस कदर पुलिस बेशर्म हो गई है। सुनिए पिता गजे सिंह क्या कह रहे हैं।
मैंने वैसे ही प्रचार हो रहा था, प्रचार होने पे वैसे ही उन्होंने जबरदस्ती आकर के टोपी उठा दी, भाई ये पार्टी में वो कर लो, ये कर लो, वो कर लो, हमारा कोई मैटर नहीं है, पार्टी, आम आदमी पार्टी से कोई हमारा कोई किसी से ताल्लुक नहीं है, ना कोई हमारा मैटर है, ना हम आम आदमी आदमी में ज्वाइन करी। और हम तो कभी ना राजनीति में आए थे, तो 2012 तक हम बीएसपी में रहे थे और बीएसपी से होने के बाद मेरी तबीयत खराब रहने लगी, मैंने राजनीति से बिल्कुल एकदम छोड़ दिया, राजनीति करनी बंद कर दी, तब से मैं नहीं गया। तो जैसे चुनाव लोकसभा का हो रहा था तो उस टाइम पे ये ऐसे लोग आ रहे थे, तो वहां जाकर के लोग, गांव के लोग थे, ऐसी मजाक में उन्होंने जाकर के ये करवा दिया। उससे मेरा कोई मैंने नहीं, अभी मेरे पास चुनाव चल रहा है, यहाँ BJP वाले भी आए थे, मैं तो उनको भी प्रत्याशी ढिल्लो सिंह को भी मैंने माला पहनाई है, उसको भी कोई ऐसी बात नहीं है। मैं तो हर आदमी को करता हूँ, अगर मैं राजनीति से मेरा कोई मतलब नहीं है इस टाइम।
आपको याद होगा इलेक्शन कमीशन ने इसी तरह से चिन्मय बिस्वाल, एक और पुलिस ऑफिसर के खिलाफ कार्रवाई की। अब मैं आपको दिखाने वाला हूं कि उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में क्या हो रहा है। बिजनौर की अदालत ने, आपको याद होगा, कड़ी फटकार लगाई थी उत्तर प्रदेश पुलिस को और 48 लोगों को रिहा कर दिया था क्योंकि सारे मामले झूठे थे पुलिस के, उत्तर प्रदेश पुलिस के। अब आजमगढ़ में जो प्रोटेस्ट चल रहे हैं, पुलिस ने 19 लोगों को देशद्रोह के मामले में गिरफ्तार कर लिया है। यह देशद्रोह नहीं हो गया, गोलगप्पा हो गया कि किसी को भी तुम थमा देते हो, गप से मुंह में डाल देते हो। अरे कम से कम देश की तो इज्जत करो। किसी भी मुद्दे पे तुम देशद्रोह का मामला डाल देते हो। और मैं Delhi Police से पूछना चाहता हूं, उनका क्या जो साफ तौर पर अपनी हरकतों से दिल्ली के अंदर दंगे भड़काना चाहते हैं, झूठ बोल रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं। आपके स्क्रीन पर भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, विवादास्पद प्रवक्ता संबित पात्रा। संबित पात्रा ने अपने ट्वीट में यह दावा किया है कि आम आदमी पार्टी के जो विधायक हैं अमानतुल्लाह खान, उन्होंने यह कहा था कि अब शरिया लागू होगा।
जबकि अमानतुल्लाह खान कुछ नहीं बल्कि जरिया कह रहे थे, शरिया नहीं कह रहे थे। आप सुनिए अमानतुल्लाह खान क्या कह रहे हैं और खुद फैसला कीजिए क्या अमानतुल्लाह खान यहां जरिया कह रहे हैं या शरिया कह रहे हैं।
और अल्लाह ने फैसला कर लिया है कि इन जालिमों का, इन जालिमों का पतन होगा, ये खत्म होंगे। इनके जो जुल्म किए हैं, इन जुल्म का खात्मा इंशाअल्लाह ओखला से होगा, जामिया से होगा। हम जरिया बनेंगे इंशाअल्लाह। कहीं ना कहीं से शुरुआत होती है।
अब इस शख्स को देखिए, अमित मालवीय, इसके खिलाफ shaheen bagh की महिलाओं ने पुलिस में केस दर्ज किया है, इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है कि किस तरह से यह आदमी झूठ फैला रहा था कि 500-500 रुपए में वहां औरतें बैठती हैं। अब इसका ये ट्वीट देखिए, ये कह रहा है कि यह प्रमाण है कि किस तरह से बिरयानी बांटी जा रही है shaheen bagh की जनता को। अमित मालवीय, क्या तुम भूल गए कि जब अन्ना आंदोलन चल रहा था इसी तरह से लोग घर से खाना बना के लाते थे और लोगों को बांटते थे? वहां पे ऐसे कई आंदोलनकारी थे जो अलग-अलग बाहर के शहरों से आए थे, और तुम्हें आपत्ति यह है कि एक छोटे से पैकेट में अगर कोई बिरयानी बांट रहा है, और यहां जो लोग हैं वो बिरयानी उसी तरह से खाते हैं जिस तरह से आप, हम लोग पुलाव खाते हैं। खैर मैं तो बिरयानी भी खाता हूं, मैं तो मटन बिरयानी भी खाता हूं, चिकन बिरयानी भी खाता हूं, वो प्रॉब्लम नहीं है। सवाल यह है कि अब तुम इतने नीचे गिर गए हो कि अब इस मुद्दे को लेकर तुम सियासत कर रहे हो। अब इस शख्स को देखिए, तेजस्वी सूर्या, ये सांसद हैं। कल संसद के अंदर जो इन्होंने बात की, यह अपने आप में हैरत पैदा करती है। एक के बाद एक ये लोग जो है <laughs> गिरने के रिकॉर्ड्स तोड़ते जा रहे हैं। तेजस्वी सूर्या ने संसद में जानते हैं क्या कहा? इन्होंने कहा कि अगर बहुमत सतर्क नहीं रहा तो भारत के अंदर फिर से मुगल काल आ जाएगा। हाथ जोड़कर मेरी प्रार्थना है, इन लोगों को मुझे ऐसा लगता है एक टाइम मशीन तैयार करनी चाहिए और वापस वैदिक काल, वापस मुगल काल भेज देना चाहिए। हाथ में तलवार लिए जाके लड़ो तुम उनसे, ठीक है, लड़ो तुम उनसे। इस कदर इन लोगों पर मुगल हावी हैं। मैं जानना चाहता हूं कि क्या ये लोग मुगलों के एजेंट हैं या पाकिस्तानियों के एजेंट हैं? आपको याद होगा वो वीडियो कि किस तरह से योगी आदित्यनाथ ने 48 सेकंड में पाकिस्तान का 8 बार नाम लिया था। इतना तो ये शख्स इमरान खान पाकिस्तान का नाम नहीं लेता है जितना तुम लेते हो भाई। मैं यही तो जानना चाहता हूं कि मुगलों के साथ या पाकिस्तानियों के साथ तुम्हारा क्या नाता है। मैं बताता हूं तुम्हारा क्या नाता है और मैं बताता हूं तुम्हारे संस्कार क्या हैं। कार्यक्रम की शुरुआत में बताया मैंने आपको कि भारत माता की जय और वंदे मातरम और मां की गाली किस तरह से एक सांस में बोल रहे हैं ये। अब चिन्मयानंद बलात्कार का आरोपी, इन्हें अदालत ने बेल पर रिहा कर दिया है। कोई बहुत महान काम नहीं किया है। वीडियोस सामने मौजूद हैं जिसमें शख्स ने अपने रसूख का इस्तेमाल करते हुए लड़कियों को यातना दी। वो वीडियोस अपने आप में बहुत शर्मनाक हैं। अब अदालत ने उन्हें क्यों बेल दी, मैं इस पर नहीं जाना चाहूंगा, वो बिल्कुल एक अलग मुद्दा है, उस पर मैं कभी और आपसे बात करूंगा। मगर मैं आपको बताना चाहता हूं संस्कार क्या हैं भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के। अब मैं आपको वीडियो बताता हूं। न जाने कौन से स्वतंत्रता संग्राम से चिन्मयानंद निकले हैं, यहां पर उनके पक्ष में नारे लगाए जा रहे हैं। देखिए, वही तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, भारत माता की जय, उसी स्वर में मां की गाली, उसी स्वर में बलात्कार के आरोपियों का समर्थन, उसी स्वर में आप अपने ही देश की जनता को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, माहौल में माहौल को उग्र करने की कोशिश कर रहे हैं, दंगे जैसा माहौल बना रहे हैं। मैं ये जानना चाहता हूं, कोई भी व्यक्ति जो दिमाग से सोचता हो, आखिर इन तमाम चीजों को कैसे सही ठहरा सकता है? और अगर यह चीज करके तुम दिल्ली विधानसभा चुनाव जीत भी गए तो तुम भविष्य के लिए, इस देश के लिए क्या राह दिखा रहे हो? खैर, मेरा तो मकसद था बोल के लब आजाद हैं तेरे में अपने बोल बुलंद करना। आप अपने बोल बुलंद करना चाहते हैं या नहीं, यह आपकी आत्मा पर बोझ रहेगा। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। मेरी आप सबसे अपील कि हमारे चैनल न्यूज क्लिक को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो करूं सीधे आपके फोन तक पहुंच जाए। इजाजत दीजिए, नमस्कार।